Dosto aaj के इस video में आपको bataunga कि अगर आपका फ़ोन chori हो गया है या खो गया है और ऐसे में वहाँ पर आपका कुछ पर्सनल डाटा था जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, मैसेजेस, तो आप उस डाटा को कैसे परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं जिससे कि आपके डाटा का मिसयूज ना हो और कोई भी उसे एक्सेस ना कर पाए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने घर में किसी फैमिली मेम्बर का mobile ले लेना है या अपने किसी फ्रेंड का mobile ले लेना है। उसके बाद आपको उसमें ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है find my device. उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है find my device Google, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको उस ईमेल आईडी को एंटर करना है जो आपने अपने फ़ोन में लॉगिन करके रखी थी। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको उस ईमेल आईडी का पासवर्ड एंटर कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके जिस जिस फ़ोन में वो ईमेल आईडी एंटर होगी वो सारे फ़ोन यहाँ पर शो हो जाएंगे। ये देखिए Samsung Galaxy J two, Samsung Galaxy M eleven और रेडमी वाई थ्री। तो आपका जो फ़ोन chori हुआ है या खो गया है उसको आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मैंने Samsung Galaxy J two select कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ से रिफ़्रेश कर देना है। तो यहाँ पर जो आपके फ़ोन की जो लोकेशन होगी वो आपको यहाँ पर दिख जाएगी। यहाँ पर अगर आसपास के एरिया में है तो आप यहाँ से उसे फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपके फ़ोन का जो लास्ट सीन है वो शो हो जाएगा और आपके फ़ोन में जो सिम पड़ा होगा वो भी शो हो जाएगा, जैसे कि इसमें जियो फोर जी है और यहाँ पर बैटरी परसेंटेज भी शो हो रही है, टेन परसेंट है। उसके बाद देखिए अगर आपको लगता है आपका फ़ोन घर में ही है तो प्ले साउंड पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन को रिंग कर सकते हैं, चाहे भले ही आपका फ़ोन साइलेंट में क्यों ना हो, वहाँ पर रिंग जाएगी। उसके बाद सिक्योर डिवाइस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको रिकवरी मैसेज टाइप कर देना है और यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर एंटर कर देना है। तो जिससे कि जिसके पास भी फ़ोन होगा उसके पास वो मैसेज और फ़ोन नंबर आपका पहुँच जाएगा, वो आपको कॉल कर सकता है और सिक्योर डिवाइस पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन को लॉक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपका फ़ोन chori हो गया है या खो गया है तो उसके लिए आपको यहाँ पर इरेज डिवाइस पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है all data will be permanently erased from this device after your device has been erased you can't locate it. तो आपके फ़ोन में जो भी डाटा होगा, फ़ोटो, वीडियो, मैसेजेस, वो यहाँ से परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। उसके लिए आपको यहाँ पर इरेज डिवाइस पर क्लिक करना है तो आपके फ़ोन में जो भी होगा वो सब कुछ डिलीट हो जाएगा, एवरीथिंग। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने chori हुए या gum हुए फ़ोन को फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद आप उसके डाटा को भी परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर आप हमारे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।